हाई एवरिवन मैं आपको दोस्ता है स्वागत करतो हमने चैनल पे आज की वीडियो में उन्बॉक्स करेंगे शाउमी 12 प्रो जी हाई चाइना में लाउंच हो गया है जल्दी आज आएगा इसका बेस वेरियंट है 8GB 118GB स्टोरिज के साथ कोस्ट है 4699 युवान जो 55,000 इन्याल रूपीज बन जाता है यह वीडियो मेरा चाइनीज फ्रेंड बना रहा है और यह फोन मेरे पास 4 जनुवरी तक आज आएगा तब हम complete review करेंगे आज की वीडियो मे है शाओमी के एक चोटा सा box मिलेगा डिजाइन बाय शाओमी से मिजेक्टर टूल मिलता है इसमें और एक इसके अंदर हमें मिलेगा एक सिलीकॉन का कवर तो पहले हम कवर देख लेते हैं तो काफी सिंपल सा सिलीकॉन का कवर है बहुत कुछ नहीं दिया सिंपल सा ही लगा और कुछ खास नहीं फोन को बाहर निकालते हैं और बॉक्स के अंदर का भी कंटेंट देख लेते हैं कि चार्जर चुर्जर सारा क्या क्या इसमें मिलता है कलर काफी रेली काफी प्रीमियम लग रहा है फोन तो मैं रेली एक्साइटीड हूं जल्दी जल्दी मुझे मिल ज इसकी होफ़ोली तीन यह चार्ज जनुरी को मिल जाएगा इसमें मिलता है 120 वाट का चार्जर जी है शामी ने 120 वाट का चार्जर इस फोन में भी दिया इंडिया में भी आ रहा है मी 11 आई के साथ 120 वाट का चार्जर फोन की बैटरी है 4600 अमेच की और कंपनी के ती 18 मिनिट इसमें पूरी बैटरी चार्ज कर देगा और जो वाइरलेस चार्जर है जो यह फोन सपोर्ट करता है 50 वाट का सपोर्ट करता है और टाइप सी यह इसमें टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिलती है साथ में रिवर्स वाइरलेस चार्जिंग मिलती है 10 वाट की जो मेरे साब यह वाल्यूम की पावरान बटन टॉप पे आपको आईयर ब्लास्टर, नॉइस कैंसलेशन इंटीन आरे और स्टीरियो स्पीकर मिलता है, साउंड बाई हार्मन कार्डन, यह रिली काफी बड़िया साउंड क्वार्टी देता है, काफी फोन में आ चुका है, वाटम की बात की इसमें आपको सिम ट्रे मिलेगा, स्पीकर, टाइप से चार्जिंग बोर्ड और स्टीरियो स्पीकर, जो मेरे साब से काफी बड़िया चीज है, एक बार आपको मैं सिम ट्रे भी दिखा देता हूं इस फोन की, तो इस फोन में आपको शामी की फोन 6.67, उते इस पर 73, तोड़ा चेंज किया है, अगर हमारी कंडिशन पूरी हो गई, तो रेली काफी प्रीमियम लुक्स है, कर्व स्क्रीन के साथ आता है, और मुझे रेली काफी ज्यादा पसंद आया, आपको कैसा लगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता स सकते हैं, तो कैमरा बंबी मुझे काफी बढ़िया लगा, काफी छोड़ा है, अब हम बात करते हैं, डिस्प्ले के 6.7 रींज के LTPO AMOLED पैनल मिलता है, 120Hz का रिफ्रेश एट, एक बिलियन कलर्स, डॉल्बी वीजन, HDR10 प्लस का सपूर्ट, 1500 निट्स पीक ब्राइडनेस, 1440 इस बाइड़ बातीस हो का स्क्रीन, रेजोलुशन, 20 बाइडनेस, का एक स्पेक्ट रिशो, कॉर्णी गोरिला, विक्टर्स की प्रोटेक्शन मिलती है, जो मेरे साबसे काफी जाधा बढ़िया डिस्प्ले लगती है, सिंगल पंच होल के साथ यह आता है, तो देखने में क काफी अच्छा लगा है, कर्फ स्क्रीन है, जो मुझे काफी लगा है, ब्रिजल्स बहुत कम है, चिन भी ठीक है, और मुझे काफी बढ़िया डिस्प्ले के साथ यह फोन लगा मुझे, आपको कैसा लगा, आप मुझे कमेंट बोक्स में ज़रू पता ही, और वीडियो बढ स्टोरेज, UFS 3.1, LPDDR5 के साथ आता है, जो काफी बढ़िया चीज लगी मुझे, बाकि अगर 2512 GB वाला वेरियंट भी हो जाता है, मगर कॉस्ट भी बढ़ जाती है, MIUI 13, एक्स्पिरियंस करना चाता हूं, देखना चाता हूं कैसा है, और Android 12 भी इसमें दिया गया है, साथ म 10,00,000 का स्कोर कहते हैं, और देख लेते हैं, इसमें कितना स्कोर आता है, तो आल्मोस्ट, क्या हो, सारी, 996,006,31, तो रेली काफी इंप्रेसिव स्कोर है, बस गरम ना आता है, मेरा फोन बहुत जादा गरम हो जाता है, यहां पर स्पेक्स पढ़ लेते हैं, इसमें आपको इस फोन में, जो हमने अभी तक नहीं बताया आपको, और कैमरा 50.3 मेगापिक्सल, डिफॉल्ट कैमरा 8.3 मेगापिक्सल, फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल, और इसमें आपको 4600 अमेज की बैटरी मिलती, 120 वॉर्ट का चार्जर, एंड्रोइड वर्जिन 12, जो लेतेस्ट है, जो काफी बढ़िया लगा मुझे, NFC भी ये फोन सपोर्ट करता है, तो काफी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, तो फोन के कैमरे की बात कीज़ए, तो इसमें ट्रिपल रेर कैमरा मिलता है, कैमरा लेट मुझे काफी पसंदा है, बंप बहुत कम है, काफी देर बाद बंप कम किया गया, मिलेवन अल्ट्रा, मिक्स फोर, और ये मिलेवन टी प्रो, काफी जादा बंप था, तो मेन कैमरा है 50 मेंगा पिक्सल का, डूल पिक्सल पीडिएफे, ओव ये सपोर्ट करता है, फिर 50 मेंगा पिक्सल का टेली पोर्टो, 2X अप्टिकल जूम के साथ, और 50 में में आएगा, तो हम compare करेंगे, आइफोन के साथ compare करेंगे, और जो flagship phones है, उनके साथ भी compare करके देखेंगे, आप आपको 50 मेंगा पिक्सल का ये camera lens मिल जाता है, तो देखेंगे कितना ज़्यादा बढ़िया है, साथ में इस phone में आपको 20X, 20X का digital zoom मिल जाता है, तो काफी है त जाएगा, तो इसमें आपको MIUI 13 मिलता है, काफी जादा improvement आई है उसमें, और काफी लोगों को bugs की complain होती है, शाओमी के UI में तो hopefully इस पर कम हो, तो next week हमें पता चल जागा कितना बढ़िया है MIUI 13 में, मैं really excited हूँ उसको use करने लिए, इस phone में आपको refresh rate में आपको 120, तो इसमे शाओमी काफी अच्छी लगी, तीन refresh rates आपको मिल जाते हैं, तो phone overall मुझे काफी impressive लग रहा है, अगर इसमें heating issue ना हो, और जादा lag और bugs ना हो, तो hopefully देखते हैं, शाओमी ने कितनी improvement की है इस phone में, इंडिया में भी globally launch होने के काफी chances हैं, काफी जादा उनने पर्मोट किया इसके launch event के बाद, हमारे मनुकुमर जैन ने भी कहा था कि हम ये last सकते हैं, तो देखते हैं ये इंडिया में कब तक आता है, February या March में, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, बड़िया लगे तो एक like शरू कर देना और new है चनल पर तो subscribe करना, मिलते हैं एंगले वीडियो मे झाल झाल